दोस्तो नमस्कार आपके अपने लोग प्रिये चैनल एक्सिलेंट पावर में आपका हार्दिक स्वागत है यह वीडियो समस्त विद्यार्थियों के लिए बेदी खास रहने वाली है जिन्होंने राइस्थान C.H.O. बर्ती 2020 का ये एक्जाम दिया था तो दोस्तो अब हम जानेंगे कि इस paper का यानि कि level कैसा था यह किस प्रकार का ये paper आया था यानि कि दोस्तो और पर ते एक category wise हम आपको बताएंगे कि किस category की अनमानित cut-off क्या रहने वाली है तो दोस्तो अधिकांस जो बच्चों से जैसे कि उनका कहना है कि जो पेपर का लेवल था वह एजी टू मोडरेट था यानि कि दोस्तो ये पेपर ज्यादा कुछ टप नहीं था लेकिन दोस्तो मैं बात कर लेता हूँ इसमें जो नेगेटिव मार्किंग है अब की बार एक बटा चार है इसकी वज़े से इसकी कट ओफ कुछ जादा रेने वाली नहीं है तो दोस्तो राइश्थान, CHO, बरती से सम्मंदित जैसी भी कोई नई न्यू जाएगी तो हम आपको इसी चैनल के मादिन से सबसे पहले प्रोवाइट करा देंगे लेकिन दोस्तो अब इसके बाद हम आपको एक संसुदित कट ओफ और निकालने वाले हैं उसके लिए हमें आपकी मदद चाहिए इसके लिए आप हमारे कॉमेंट सेक्शन में जाकर हमें कॉमेंट करके अवस्य बताएं आपकी कैटिगरी और दोस्तो आपके कितने मतलब कितने कोईश्चन राइट हैं इसके बारे में हमें अवस्य अवगत कराएं और दोस्तो आप यदि पहली बार हमारे इस चैनल पर विजिट कर रहे हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके और दोस्तो बेल आइकन को भी ओन कर लीजिए ताकि हमारे द्वारा डाला गया पलपल का नोटी पी केसन आपको सबसे पहले मिल सके जलिए दोस्तो हम देखते हैं कटॉप कितनी रहने वाली है यानि की अनुमानित कटॉप क्या रहेगी तो दोस्तो बात कर लेते हैं हम सबसे पहले जर्नल कैटिगरी कि एदि जर्नल कैटिगरी के और हम बात करें दोस्तों हम बात कर लेते हैं HCT, MBC इन कैटिग्रियों के अगर हम बात करें तो यहाँ पर यदि आपके 65 प्लस कुश्चन बैट रहे हैं तो दोस्तों आप अपने आपको एक सेफ जौन में मान सकते हो जैसा कि दोस्तों कुछ अफ़ाएं मिलेंगे आपको कि मेरे इतने बैट रहे हैं इतने बैट रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों नेगेटिव मार्किंग के बज़े से इसकी कट आप जाद जाने वाली नहीं है